हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Pramugdha और Pramugdha vlog में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी, क्रंची और झटपट बनने वाली chana dal ki namkeen. इसे बनाना बेहद ही आसान है और आप मेरी इस रेसिपी को फॉलो करके बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम सामान के साथ में और बहुत ही कम ऑयल में बहुत ही ज़्यादा अच्छी chana dal ki namkeen बना सकते हैं। तो आप मेरी इस रेसिपी को पूरा वॉच कीजिएगा और बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए, क्योंकि मैं बीच-बीच में टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ में शेयर करती रहूँगी। तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्रंची थी और उसकी आवाज़ भी आ रही थी, मैंने आपको दिखाया। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फिर बिना देरी के। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने दो किलो चना दाल ली है और उसको चार से पाँच पानी से वॉश किया है और उसके बाद में मैंने इसको छः घंटे तक भिगोया है। तो भिगोते समय आप इसमें खूब सारा पानी डालें, ऊपर तक पानी डालें, जिससे दाल अपनी अच्छे से भीग के तैयार हो और बहुत ही अच्छे से फूल भी जाए। तो आपको एक टिप्स बताना चाहूँगी यहाँ पे, तो आप जब भी दाल को भिगोए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से इसको वॉश करना और इसकी जो भी चिकनाई है उसको बिल्कुल हटा देना है, जिससे नमकीन बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और कुरकुरी बनती है। और मैं बहुत सारे टिप्स आपके साथ में शेयर करती रहूँगी।
फ्रेंड्स, जो हमारे पास में दाल थी उसे हमने फोर्टी फाइव मिनट के लिए धूप में सुखा लिया था और अगर आप पंखे में सुखा रहे हैं तो एक घंटे तक सुखा लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, दाल ऐसे सूख के तैयार हो चुकी है, वो बिल्कुल सूखी भी नहीं है और ना ज़्यादा गीली है।
यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में ऑयल डाल लिया है, रिफाइंड ऑयल का ही यूज़ करना है हमें। सेकंड टिप यहाँ पर ये बताना चाहूँगी कि हम जो भी कढ़ाई लें थोड़े बड़े साइज़ की लें, क्योंकि जब भी हम दाल को फ्राई करेंगे तो ऑयल कढ़ाई से बाहर निकलने लगता है, क्योंकि दाल में मॉइस्चर होता है, इसीलिए हमें दाल को सुखाना पड़ता है थोड़ी देर, जिससे हम इसे फ्राई करेंगे तो ऑयल कढ़ाई से बाहर ना निकले। तो दाल में जो भी नमी थी वो ख़त्म हो चुकी है। तो चलिए अभी इसे फ्राई करते हैं।
तो मैंने यहाँ पे चम्मच की हेल्प से दाल को इसके अंदर डाला है, वो भी धीरे से, और ध्यान रखना है कि हाथ से बिल्कुल भी हमें नहीं डालना है दाल को, क्योंकि जैसे ही हम ये दाल इसके अंदर डालते हैं वैसे ही बबल्स बनना स्टार्ट कर देते हैं एंड ये जो ऑयल के अंदर उफान आने लगता है। तो इस बात का ध्यान रखें कि चम्मच से ही दाल को डालना है, अदरवाइज़ अपना हाथ जलने का डर बना रहता है। और जैसे ही ये बबल्स कम हो जाएंगे तो ऐसे ये दाल पकने लगेगी, अपने को पता चल जाएगा। और इसमें बार-बार झारे या कलची को हमें नहीं चलाना है, बस इसको एक बार ऐसे चेक किया कि ये बनी या नहीं बनी। उसके बाद में हमें लगता है कि अभी ये नहीं बनी है, एकदम बिल्कुल अच्छे से फ्राई नहीं हुई है, तो हमें उसको वहीं पे छोड़ देना है। और जब ये दाल अच्छे से पक जाएगी, अच्छे से फ्राई हो जाएगी, तो देखिए दाल ऊपर आने लगेगी। तो पहले हम जब दाल को डालेंगे तो ये पेंदे में नहीं, पेंदे में रहेगी, पर जैसे ही ये अच्छे से फ्राई होगी तो दाल के जो दाने हैं ये ऊपर आ जाएंगे। तो देख सकते हैं आप, ये अच्छे से फ्राई होने की कगार पर है। तो हम इसे एक मिनट तक अभी और पकाएंगे और फ्राई करेंगे अच्छे से।
और उसके बाद में इसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक मिनट हो चुका है। तो चलिए इस दाल को हम अभी बाहर निकाल लेते हैं। देखिए सारे के सारे बबल्स हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। तो इससे अपने को पता चल जाएगा कि दाल अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। और गैस का फ्लेम अभी मीडियम कर दीजिए क्योंकि अपनी दाल है वो जल जाएगी। तो फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा देती हूँ कि दाल कितनी अच्छे से फ्राई हुई है। ना ही तो ये जली है और ना ही कच्ची रही है। तो इसके कुछ दाने हम फोड़ के देखेंगे तो इससे बहुत ही अच्छी क्रंची क्रंची आवाज़ आ रही है। तो दिखाती हूँ आपको। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं, जब आप इसको फोड़ के देखेंगे तो आपको बिल्कुल पता चल जाएगा कि ये एकदम अच्छे से फ्राई हुई है। तो फ्रेंड्स, अभी बची हुई दाल को हम फ्राई कर लेते हैं। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे हाई कर दिया है।
तो फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखना है कि हमें ऑयल बहुत ही कम लेना है और कढ़ाई हमें बड़ी साइज़ की लेना है, क्योंकि हम जब मॉइस्चर वाली दाल गरम ऑयल में डालते हैं तो उसकी वजह से ऑयल बाहर निकल जाता है कभी-कभी। इसीलिए हमें कढ़ाई को बड़ी ही लेना है जिससे हमारा जो ऑयल है वो बाहर ना निकले और आपको कोई भी नुकसान ना पहुंचा सके। तो कुछ ही बातों का ध्यान रखें, हम बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्रिस्पी एंड टेस्टी chana dal ki namkeen घर पर तैयार कर सकते हैं, जो बड़े और बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी।
देख सकते हैं आप कि चना दाल तो अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसमें डालने के लिए मूंगफली को फ्राई कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी मूंगफली फ्राई किया है। ये एक से दो मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाता है और इसको ज़्यादा फ्राई ना करें क्योंकि फिर ये कड़वाहट देने लगता है।
ये तो अच्छे से फ्राई हो चुकी है, इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। अब हमें गरम नमकीन पर ही, गरम चना दाल पर ही आ, मसाले को लगाना होगा, जिससे मसाला चना दाल पर अच्छे से चिपक जाएगा। तो हम बच्चों के लिए और बड़ों के लिए दोनों के लिए मसाला तैयार करने वाले हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बच्चों के लिए बना के तैयार करते हैं नमकीन। एक चम्मच मिर्ची पाउडर डाला है, एक चम्मच काली मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे गरम मसाला डाला है, आधा चम्मच नमक डाला है और यहाँ पे आधा चम्मच हम काला नमक, इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा और हम इसे मिक्स कर देंगे। और इसे खट्टा मीठा बनाने के लिए इसमें आमचूर पाउडर डालेंगे। तो मैं इसमें आधा चम्मच आमचूर पाउडर डाल देती हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें आधा चम्मच आमचूर पाउडर अच्छे से मिक्स कर दें, इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो ये हुई बच्चों के लिए तैयार। और अब हम बड़ों के लिए बनाएंगे तो सिर्फ़ और सिर्फ इसमें एक चम्मच हम लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। तो टोटल मैंने यहाँ पे दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा कि मार्केट से भी अच्छी chana dal ki namkeen हमने घर पर बना के तैयार कर ली है और इसमें बहुत ज़्यादा मसाले भी नहीं डाले हैं और जो भी मसाले डाले हैं वो हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो आप इसे बनाकर ज़रूर से खाइएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, क्योंकि आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना। तो फ्रेंड्स, ये तो बताते जाओ कि आप ये वीडियो कौन सी जगह से देख रहे हैं। बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।